हाय एवरीवन, सो आज हम इस वीडियो के अंदर यार डिस्कस करने वाले हैं Chinese Remainder Theorem के बारे में, ठीक है। सो इससे पहले यार Cryptography एंड Information Security के अंदर मैंने कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताए, स्पेशली न्यूमेरिकल्स बताए, तो उसमें से एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है Chinese Remainder Theorem. सो आप लोग वो सारी लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Cryptography की, सो जाके फॉलो कर सकते हैं। सो आज इस वीडियो के अंदर हम Chinese Remainder Theorem देखने वाले हैं। स्पेशली बहुत ज़्यादा फेमस क्वेश्चन है, इसका एक न्यूमेरिकल भी समझेंगे इस सिंगल वीडियो के अंदर। तो स्टार्ट करते हैं, है ना। तो the Chinese Remainder Theorem, जिसको शॉर्ट में सी आर टी के नाम से जाना जाता है, एक मैथमेटिकल थ्योरम है जो कि हमें क्या देती है, लीनियर कॉन्ग्रुएंसी का एक हमें क्या देती है, सॉल्यूशन देती है, जिससे कि हम एक्स की वैल्यू फाइंड कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पे आप एक इस तरीके से क्वेश्चन मिलेगा कि find the value of x and यहाँ पे ए वन हो गया और मॉड एम वन हो गया, तो यहाँ पे कुछ वैल्यूज़ होंगी, ठीक है। तो इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एंड मैं आपको यहाँ पे एक क्वेश्चन का इमेज भी दिखा रहा हूँ, तो आप ये क्वेश्चन की इमेज से देख सकते हो कि किस तरीके का क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो ये पेपर का वो आया हुआ क्वेश्चन है, explain Chinese Remainder Theorem using C R T which is Chinese Remainder Theorem, है ना। सी आर टी का शॉर्ट फॉर्म है। और find the value of x from this equation. तो इक्वेशन है x equal seven mod thirteen and x equal eleven mod twelve, ठीक है। तो आप मेरी इस वीडियो को देखने के बाद ये टाइप का क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं और इस टाइप के क्वेश्चंस कई सारे हर साल पेपर के अंदर आते हैं। सो आप लोग समझदार हैं, ठीक है। अब आपको मैं समझाने वाला हूँ क्या होती है। So the theorem is often used in the number theory and the modular arithmetic. Chinese Remainder Theorem state that if you have a system of congruence of the form इस, अगर इस फॉर्म में कॉन्ग्रुएंसी मेंटेन हो रही है तो आप Chinese Remainder Theorem अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो x congruence, uh, A one mod M one and same, यहाँ पे एक्स की वैल्यू सेम रहेगी but A one A two A three A K तक चेंज होगा and same M one M two M three change हो सकते हैं बिल्कुल, बट एक्स जो है सेम होगा, तभी हम सिंगल एक्स की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। उसके लिए हमें यहाँ पे कंडीशन देखनी पड़ेगी, है ना। तो जी सी डी जो है सारे एम वन एम टू, अगर मान लो दो एम, अ, दो कंडीशंस हैं, जैसे कि आपके सामने अभी एक स्क्रीन में जो दिख रही थी फोटो, तो उसमें दो एम वन और एम टू थे, मतलब दो इक्वेशंस रिलेशन दिए थे एक्स के टर्म में। तो वहाँ पे जब दो टर्म दिए हों तो हम सिर्फ चेक करेंगे G C D of M one and M two, तो वो वन होना चाहिए। अगर तीन दिए होंगे तो G C D of M one M two, G C D of M two M three, G C D of M one and M three, तो उस केस में हम इन तीनों को चेक करेंगे, मतलब दो दो के पेयर बना के तीन बार चेक कर लेंगे और उनका जी सी डी वन होना चाहिए। बट जैसे क्वेश्चन में दो दिया था तो उसका जी सी डी सिर्फ हम दो का टर्म कर चेक करेंगे, क्योंकि दो रिलेशन दिए थे एक्स के टर्म से, तो एम वन एम टू का रिलेशन चेक करके अगर ये वन है तो ही हम लगा सकते हैं Chinese Remainder Theorem, ठीक है। एग्जाम्पल समझते हैं कैसे सॉल्व करना है। तो दो का तो ईजी है, जी सी डी दो बार चेक कर ली जाएगी, बट अगर तीन आ जाए तो एक क्वेश्चन है जिसमें एक्स में तीन बार रिलेशन है, ठीक है, एक्स के रिलेशन दे रखे हैं। ये A one A two A three की वैल्यू है, M one M two M three की वैल्यू है अकॉर्डिंग टू दिस फॉर्म, ठीक है। अब हमें एक्स फाइंड करना है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एम फाइंड करेंगे, बट उससे पहले हमें ये देखना है कि जी सी डी वन होना चाहिए, ठीक है। तो G C D of three and five दोनों अलग अलग नंबर्स हैं, दोनों डिवाइड नहीं होते, तो बिल्कुल यार जी सी डी वन है। G C D of five and seven ये भी वन है, ठीक है, दोनों डिवाइड नहीं हो रहे। G C D of three and seven ये भी वन है, तो यहाँ से क्या पता चल रहा है कि यार तीनों का जी सी डी जो है वो वन है, है ना। तो अपन अब लगा सकते हैं Chinese Remainder Theorem. तो हमें pair wise G C D check करना है, दो दो के पेयर में, ठीक है। जी सी डी मतलब एच सी एफ निकालना, ओके, ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर या फिर एच सी एफ आपको पता ही होगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो हम सबसे पहले जी सी डी निकालेंगे, तो हम निकाल लिए जी सी डी, तो दोनों का वन है, है ना, इन दोनों का पेयर का, इन दोनों का पेयर का एंड इन पेयर का भी जी सी डी वन है। तो मतलब अब अपन Chinese Remainder Theorem को अप्लाई कर सकते हैं, ओके। तो अब हम यहाँ पे सबसे पहले क्या कैलकुलेट करेंगे, कैपिटल एम। कैपिटल एम की वैल्यू होगी ये M one, M two and M three. अगर तीन रिलेशंस हैं, जैसे यहाँ पे दो रिलेशन है, के रिलेशंस है, तो सभी का M one, M two, M three, M four करके एम के तक सभी का मल्टीप्लाई वो कैपिटल एम का वैल्यू होगा। कैपिटल एम का वैल्यू क्यों लिया जा रहा है अभी आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पे तीन रिलेशन है, तो तीनों के अंदर जो मॉड के साथ है उन सबका multiply which is three into five into seven, three into five into seven which is one zero five. तो यहाँ से अपन ने कैपिटल एम की वैल्यू निकाल ली। अब हमें स्मॉल एम की वैल्यू चाहिए, तो स्मॉल एम की वैल्यू क्या होगी, कैपिटल एम की जो वैल्यू है डिवाइडेड बाय ये, ठीक है, डिवाइडेड बाय फर्स्ट वाला एम वन, ठीक है, जो थ्री है। तो यहाँ से अपन ने निकाल लिया one zero five divided by three, तो यहाँ से थर्टी फाइव आ गया। अब हमें एम टू निकालना है, तो जो कैपिटल एम है डिवाइडेड बाय उसका सामने वाला वैल्यू विच इज़ फाइव, तो one zero five divided by five, तो यहाँ से ट्वेंटी वन आ गया। अब हमें एम, एम थ्री निकालना है, तो यहाँ से क्या निकालेंगे, जो भी अपना डिवाइड है ना उसको ले लेंगे सेवन को, तो one zero five divided by seven, तो यहाँ से एम थ्री की वैल्यू हो गई फिफ्टीन। सो इस तरीके से यार अपन ने एम निकाल लिया, एम वन और एम टू और एम थ्री निकाल लिया। अब इसके बाद हम इनको सारी वैल्यूज़ को फाइनल एक आ, अपना एक रिलेशन होगा उसमें पुट करेंगे, जिससे एक्स की वैल्यू फाइंड करेंगे, ठीक है। उससे पहले हमें और भी वैल्यूज़ निकालनी पड़ेंगी। सो, अब हमें निकालना है मॉडुलर मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, मतलब ये निकालना है N one, N two and N three. At the end हम इस फॉर्मूले में रखेंगे, फॉर्मूले में आपको अभी समझाने वाला हूँ, ठीक है, तो वो समझते हैं। तो हमने ये देख लिया था सब, अब यहाँ देखते हैं। तो यहाँ पे जो एम की वैल्यू है, है ना, एम वन जो लिखा है, एम वन, एम टू और एम थ्री की वैल्यू है वो यहाँ पे रखी गई है। तो फॉर्मूला कुछ इस प्रकार है कि M one N one is congruent modulo with one mod three. One क्या है, मॉड थ्री क्या है, वो समझते हैं। तो वन देखो हमेशा यहाँ पे लिखना पड़ेगा, और mod three, mod five, mod seven आपके क्वेश्चन में गिवन है ये, है ना, तो वो लिखना पड़ेगा बिकॉज हमें मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालना है। तो यहाँ पे एन वन की वैल्यू निकालनी है, तो ये capital M one N one is congruent modulo with one mod three, same capital M two N two congruent modulo with one mod five and same है ना एम थ्री के लिए भी हमने ये निकाली। तो M one M two M three की वैल्यू यहाँ पे यूज़ हो गई, जिससे कि हम एन वन की वैल्यू निकालेंगे तो एन वन की वैल्यू हमें मिल जाएगी। अगर आप इनका कॉन्ग्रुएंट मॉडुलो निकालोगे ना तो यहाँ पे टू मिल जाएगी, यहाँ पे वन मिल जाएगी, यहाँ पे वन मिल जाएगी। कॉन्ग्रुएंट मॉडुलो कैसे निकालते हैं मैंने प्रीवियस वीडियो के अंदर समझा रखा है आपको, ठीक है। यूलर्स फंक्शन जब मैंने पढ़ाया था फर्मेट लिटिल थ्योरम या यूलर थ्योरम पढ़ाई थी, यूलर टोशन फंक्शन या यूलर थ्योरम, तो वहाँ पे मैंने मॉड्यूलो निकालना सिखा दिया था। मॉड्यूलो का मतलब क्या, ये कॉन्ग्रुएंट मॉड्यूलो हट जाएगा तब आप इसको ईजिली सॉल्व कर सकते हो। मतलब थर्टी फाइव को आप थ्री से क्या करोगे, डिवाइड करोगे, एंड जो रिमाइंडर बचेगा उसको लिखोगे, इन टू एन वन करोगे, इक्वल होना चाहिए वन के, तो एन वन की वैल्यू हो जाएगी टू, एंड सेम यहाँ पे एन टू की वैल्यू वन हो जाएगी, एन थ्री की वैल्यू वन हो जाएगी। जो जो मैं बोल रहा हूँ ना वो सारी स्टेप्स दिमाग में होनी चाहिए, सिंपल, ठीक है। यहाँ पे अपन ने N one N two N three निकाल लिया, यहाँ पे अपन ने M one M two N three निकाल लिया और A one A two A three given था क्वेश्चन में, और यहाँ पे एम निकाल लिया, ठीक है। अब इन सभी का यूज़ करेंगे तो एक्स कैसे निकलेगा, ये क्या है ए वन, ठीक है, ध्यान से देखो A one which is two, ठीक है, तो ए वन ये क्या है M one which is thirty five, और ये क्या है एन वन which is ये टू, ठीक है, plus A two M two N two, तो ए टू की वैल्यू है थ्री, एम टू की वैल्यू है twenty one, so three twenty one and N two की वैल्यू है वन, तो इस तरीके से लगाएंगे। तो A one A two A three हमने यहाँ पे यूज़ कर लिया, A one A two and A three, साथ में M one M two M three, साथ में यूज़ कर लिया N one N two and N three, ठीक है। तो ये एन थ्री की वैल्यू वन है, ये ए थ्री की वैल्यू होगी टू, ये टू है, और एम थ्री की वैल्यू है फिफ्टीन। तो इस तरीके से फॉर्मूला बन गया। साथ में क्या लिखा है mod of capital M, capital M क्या था, ये था, तो मॉड ऑफ वन जीरो फाइव, ठीक है। तो इस तरीके से अपन इसका मॉड निकालेंगे एंड जो भी फाइनल वैल्यू होगी वही आपका फाइनल आंसर होगा। तो इस तरीके से यार ये क्वेश्चन पूरा सॉल्व होने वाला है, ठीक है। सो मेरे ख्याल से आप लोगों को C R T which is Chinese remainder theorem समझ में आ गई। ये क्वेश्चन था जिसके अंदर हमने तीन रिलेशन वाले क्वेश्चन को सॉल्व किया, जिसमें तीन रिलेशन है एक्स के, ठीक है। अब जो मैंने आपके सामने जो अभी इमेज दिखाई थी स्टार्टिंग में, तो वहाँ पे दो रिलेशन थे एक्स के, तो वहाँ पे और भी आसान होगा, वहाँ पे M one M two M three लेने की ज़रूरत नहीं होगी, वहाँ पे सिर्फ एम वन और एम टू कैलकुलेट करना पड़ेगा, और same for N one N two N three ये कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं होगी, सिर्फ दो एन वन और एन टू कैलकुलेट करना पड़ेगा, और ये जो तीसरा रिलेशन है वो नहीं होगा, ठीक है, एम वन होगा, एम टू वाला होगा, और ये लास्ट वाला जो मॉड वाला है वो होगा, ठीक है। तो जो जो मैंने बोला आपको फॉर्मूले में वो सब आप तरीके से लिखें एंड उसके बाद क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, आपको समझ में आ जाएगा। अब मॉड की वैल्यू कैसे निकाली है वो मैं आपको एक बार ही फिर से बताता हूँ, क्योंकि मॉड निकालना थोड़ा बच्चों को कंफ्यूजिंग लगता है। तो सबसे पहले क्या करोगे, थर्टी फाइव को मॉड थ्री है ना, थ्री से डिवाइड करोगे तो कितना आ रहा है इलेवन पॉइंट सिक्स सिक्स, मतलब इलेवन बार वो कम्प्लीटली डिवाइड हो रहा है, तो eleven into three which is thirty three, but thirty five है तो दो का अंतर आ रहा है ना, thirty five minus thirty three करोगे तो दो का अंतर आ रहा है, तो यहाँ पे क्या बच गया दो, रिमाइंडर देता है ना क्योंकि mod, mod always give you remainders, तो यहाँ पे टू इंटू एन वन, Two into n one give you one, तो कब देगा ये, जब एन की वैल्यू, एन वन की वैल्यू टू होगी ना, तभी two into two which is four, four का मॉड थ्री के साथ करोगे तो रिमाइंडर क्या मिलेगा, वन। तो तभी इससे आपको ये पता चल गया कि एन वन की वैल्यू वन होने वाली है, है ना। हमने फिर से बता रहा हूँ कैसे देखा, थर्टी फाइव है, मॉड थ्री किया तो क्या बच गया, thirty three, thirty three proper divide हो गया, बच के गया टू, तो रिमाइंडर आ गया यहाँ पे two, two into n one is congruent modulo with one mod three. फिर आपने two into n one is equal one mod three किया, तो यहाँ पे अगर आप टू रखोगे, पहले वन रखोगे टू रखोगे, ऐसे करके चेक करोगे हिट एंड ट्रायल लगा के, तो आपने जैसे टू रखा और यहाँ पे ऑलरेडी टू था, तो अगर आप एज्यूम करोगे एन वन की वैल्यू टू है, तो two into two which is four, four is equal one mod three, तो फोर को अगर थ्री से डिवाइड करोगे तो क्या रिमाइंडर आएगा, वन आएगा, तो इसका मतलब ये वन वाला रिमाइंडर पॉसिबल ही हो गया जब एन वन की वैल्यू टू होगी, ठीक है। ऐसी सेम आप इसके लिए करो, ऐसी सेम आप इसके लिए करो। क्लियर है बात, समझ में आ रही बात? सो मैं होप कर रहा हूँ कि आप लोगों को ये जो आइडिया समझ में आ गया। अब आप, आपकी जो फाइनल वैल्यू एक्स की होगी ना, वो आप कैसे चेक करोगे कि करेक्ट आई है कि नहीं। सो एक्स की फाइनल वैल्यू करेक्ट आई है कि नहीं उसको चेक करना है, तो ये पहले सारा फार्मूला लगा लिया, उसके बाद एक फाइनल वैल्यू आएगी जो कि है ना नंबर्स के साथ होगी, जैसे ये वन टू थ्री या फिर बड़ा नंबर भी हो सकता है दस बारह पंद्रह, जो भी आएगी एक्स की वैल्यू, तो आप उसको फाइनल इस वाले फॉर्म में लिखोगे, एक्स की वैल्यू जो भी है उसको पुट करोगे एंड उसके साथ ये मॉड ऑपरेशन परफॉर्म करोगे। अगर तीनों का आंसर सही आ रहा है तो इसका मतलब है कि एक्स की वैल्यू एकदम करेक्ट है, ठीक है। लास्ट में चेक कर सकते हो इस तरीके की आपने सही सॉल्यूशन किया है कि नहीं किया है, ओके। बाकी मैं होप कर रहा हूँ कि आपको C R T which is Chinese remainder theorem पूरी कंप्लीट समझ में आ गई है, एंड समझ में आ गया है तो यार वीडियो को लाइक कर देना, एंड बाकी आप लोग टून के अंदर बाकी रिमेनिंग टॉपिक्स की इंपॉर्टेंट वीडियोस देख सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर रखा है, सो जाओ एंड पढ़ लो वहाँ से जाके।